Hello everyone, very good morning to all of you. आज के दिन की शुरुआत करेंगे 17 मई 2023 के CurrentAffairs के साथ। आप CurrentAffairs का पीडीएफ Static GK के साथ एग्जाम इंजन एप्लीकेशन से डाउनलोड कर सकते हैं। जब भी आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करें तो 5 स्टार रेटिंग देना ना भूलिए, क्योंकि यह एप्लीकेशन आपके लिए डेली फ्री स्टडी मटेरियल तो लाता ही है। इतना ही नहीं, हमारे जो कोर्सेज हैं वो एग्जाम इंजन आपको सबसे कम फी में भी उपलब्ध कराता है। तो 5 स्टार रेटिंग तो एग्जाम इंजन के लिए बनती है। अब शुरू करते हैं आज का वीडियो, लेकिन सबसे पहले बात करेंगे कल के क्वेश्चन की। कल मैंने आपसे एक कंप्यूटर का क्वेश्चन पूछा था और मेरा सवाल यह था कि कोई एक अच्छा डेटाबेस होता है तो उसमें जो टेबल होती है वो इनमें से कौन सी की को कंटेन करती है। मतलब कहने का यह है कि आप गुड डेटाबेस जिसे बोलते हो, तो एक अच्छे डेटाबेस की निशानी ये होती है कि उसमें हर एक टेबल पे इनमें से कौन सी की होनी चाहिए। तो दरअसल आंसर है प्राइमरी की होनी चाहिए। अब प्राइमरी की होती क्या है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपके सामने एक टेबल बना लेता हूं। यहाँ पर ये मैं टेबल बना रहा हूं, इसमें मान लेते हैं कि मैं तीन कॉलम ये बना रहा हूं। पहला कॉलम जिसमें मैंने लिखा रोल नंबर, दूसरा कॉलम जिसमें मैंने लिखा नेम, और तीसरा कॉलम जिसमें मैंने लिखा सिटी मतलब एड्रेस। अब इससे आपको पता लग रहा है कि ये एक ऐसी टेबल है जो कि स्टूडेंट्स का डेटा रख रही है। अब रोल नंबर चलिए यहाँ पर लिख देते हैं, कुछ भी मान लेते हैं, 1 2 3 4 5, ठीक है। नेम लिख देते हैं A B C X B. City लिख देते हैं, दिल्ली लिख दिया, लखनऊ लिख दिया, विजयवाड़ा लिख दिया, विशाखापत्तनम लिख दिया, और एक मान लीजिए अजमेर लिख दिया, ठीक है। अब देखिए यहां पर क्या है कि इस टेबल में आपके सामने तीन कॉलम है, रोल नंबर, नेम और सिटी। अब ये आप खुद सोच कर देखो कि क्या नेम रिपीट हो सकता है? आंसर है यस। क्या नाम एक जैसे नहीं हो सकते? बिल्कुल हो सकते हैं। आपके साथ भी कई बार हुआ होगा कि आपकी क्लास में राहुल नाम के दो व्यक्ति होंगे, या आशीष नाम के दो व्यक्ति होंगे, या कीर्ति नाम की ही दो लड़कियां होंगी, ठीक है, ऐसा होता है जनरली। तो नेम कॉमन हो सकते हैं। क्या सिटी कॉमन हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं। मान लीजिए आप किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं तो उस यूनिवर्सिटी में कई सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जो कि दिल्ली से बिलोंग करते हो, कई सारे ऐसे होंगे जो कि लखनऊ से बिलोंग करते हो या अजमेर से बिलोंग करते हो। लेकिन इस टेबल में कौन सा ऐसा डेटा है जिसकी डुप्लीकेसी नहीं हो सकती है, जो कि सिर्फ और सिर्फ यूनिकली ही डिफाइंड है? तो ये है रोल नंबर। रोल नंबर जो है ये किसी का भी सेम नहीं हो सकता है, सबका अलग-अलग होगा। तो एक अच्छे डेटाबेस की निशानी यही होती है कि उसमें एक ऐसा कॉलम जरूर हो जो कि डेटा को यूनिकली आइडेंटिफाई करे, और इसी कॉलम को क्या बोलते हैं? प्राइमरी की बोलते हैं। प्राइमरी की जब भी किसी टेबल में होती है तो उस टेबल में आप डेटा को बहुत ही आसानी से फैच कर सकते हो। एक कॉमन सा एग्जांपल मैं लेकर देखता हूं। जैसे मान लीजिए आप एक क्लास में जाइए और वहां पे जाकर एक बहुत ही कॉमन सा नाम ले लीजिए, आशीष।
आप बोलो कि आशीष खड़े हो जाओ, तो हो सकता है उस क्लास में चार लोग खड़े हो जाएं। क्यों? क्योंकि आशीष एक बहुत ही कॉमन नेम है और आपकी क्लास में चार आशीष नाम के लड़के हों, चारों खड़े हो जाएंगे। अब आपको कैसे पता लगेगा कि आपको कौन से आशीष को बुलाना था? क्लियर हो रही है बात? तो होता क्या है कि आपने डेटा मांगा था एक, लेकिन आपको चार डेटा मिल गए। अब आप कंफ्यूज हो गए, आपको कौन सा डेटा चाहिए था। तो ऐसे में क्या होता है कि जब आप सर्चिंग करते हो प्राइमरी की के थ्रू तो आपको एक्यूरेट डेटा मिलता है। जैसे कि आप बोल दीजिए जाकर कि मुझे वो आशीष खड़ा हो जाए सिर्फ क्लास में जिसका रोल नंबर दस हो। अब आपने कंडीशन लगा दी ना, आपने प्राइमरी की की कंडीशन लगा दी कि जिसका रोल नंबर दस हो, तो आप डेफिनेटली सिर्फ एक ही आशीष खड़ा होगा और वही यूनिक डेटा है। आई होप आप सभी क्लियर हो गए होंगे इस पूरे क्वेश्चन से। अब चलिए शुरू करते हैं आज के CurrentAffairs। अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कौन से राज्य के अंदर चवालीस सौ करोड़ की कई परियोजनाओं का उद्घाटन किया है? तो पीएम नरेंद्र मोदी ने गुजरात के अंदर उद्घाटन किया है चवालीस सौ करोड़ की कई परियोजनाओं का। गुजरात में कहां से? तो ध्यान रखिएगा गांधीनगर से। गांधीनगर का अभी गुजरात में दौरा किया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने और यहां पर एक नहीं मल्टीपल प्रोजेक्ट्स को लॉन्च किया है। इसमें अगर बात करी जाए तो अहमदाबाद में नदी के ऊपर एक ओवरब्रिज भी बनना है, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट भी लगना है अहमदाबाद के मेहसाना में। इसके अलावा बनासकांठा डिस्ट्रिक्ट के अंदर पीने के पानी की व्यवस्था उपलब्ध करानी है। अपार्ट फ्रॉम दिस, ये जो चवालीस करोड़ रुपए हैं, इनमें से उन्नीस सौ पचास करोड़ रुपए जो है ये प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत दिए गए हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत गुजरात के अंदर जो गरीबी रेखा से नीचे के लोग हैं, माफी चाहता हूं, उनको रहने के लिए घर की फैसिलिटी उपलब्ध कराई जाएगी। गुजरात में इस टाइम पे मुख्यमंत्री हैं भूपेंद्र पटेल और यहाँ के गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत। गुजरात के फोक डांस आपसे कई बार पूछे जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर गरबा होता है, दांडिया होता है, एक यहाँ पर होता है हुडो नाच, क्या बोलते हैं हुडो, एक यहाँ पर भवानी नाच होता है, टिप्पणी नाच होता है, लूर नाच होता है, ये सब यहाँ के फोक डांस हैं। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की एग्रीकल्चर मिनिस्टर्स की मीटिंग का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया है और इसको एग्रीकल्चर मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर की अध्यक्षता में लीड किया गया। तो इस बार इस मीटिंग का आठवां संस्करण लॉन्च किया गया। कौन सा? एट्थ एडिशन इसका लॉन्च किया गया। और इसका आयोजन कहां पर हुआ? नई दिल्ली में इसका आयोजन हुआ और इसमें एससीओ के सभी मेंबर कंट्रीज ने हिस्सा लिया, जैसे कि चाइना यहां पर हिस्सा ले रहा था, रशिया ने हिस्सा लिया है, कजाकिस्तान ने, उज्बेकिस्तान, पाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजिकिस्तान, इन सभी देशों ने यहां पर हिस्सा लिया है। संघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन एक ऐसी संस्था है जिसकी स्थापना साल दो हज़ार एक में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है चाइना की कैपिटल बीजिंग और इसके सेक्रेटरी जनरल हैं इस टाइम पे झांग मिंग। क्या नाम है इनका? झांग मिंग।
अगला क्वेश्चन है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा G twenty conference on crime and security का आयोजन कौन से शहर में किया जाएगा? दरअसल इसमें मेन कंसर्न होगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मेटावर्स, इन सभी टेक्नोलॉजीज की मदद से साइबर क्राइम को कैसे रोका जा सकता है, साइबर सिक्योरिटी को कैसे और अपडेट किया जा सकता है, इन सभी विषयों पर जी ट्वेंटी नेशंस चर्चा करेंगे, क्योंकि साइबर क्राइम आज की डेट में सबसे बड़ा उभरता हुआ क्राइम है और अपने आप में सोसाइटी में चैलेंज भी है। तो जो गृह मंत्रालय है वो इसकी अध्यक्षता करेगा गुरुग्राम में। कहाँ पर? गुरुग्राम। और हरियाणा के गुरुग्राम में ये मीटिंग आयोजित करी जाएगी तेरह से लेकर चौदह जुलाई तक, दो दिवसीय ये मीटिंग होगी। इसमें मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स भी हिस्सा लेंगे, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स तो इसको लीड ही कर रहा है, और साथ में ministry of electronics and information technology भी यहाँ पर हिस्सा लेंगे। अगला क्वेश्चन है, ये कौन से देश की पुलिस है जिसके द्वारा अभी हाल ही में एक ट्रैफिक कैंपेन लॉन्च किया गया है जिसका नाम है स्टे इन योर लेन। और ये कैंपेन इसलिए लॉन्च किया गया है ताकि सड़क पर चलने वाले जो लोग रूल्स का उल्लंघन करते हैं उनको सबक सिखाया जा सके, और साथ में जो न्यू कमर्स हैं जो कि ड्राइविंग लाइसेंस लेकर रोड पर आ रहे हैं उनको भी रूल्स एंड रेगुलेशंस बताए जा सकें। तो ये जो कैंपेन है ये लॉन्च किया है यूनाइटेड अरब अमीरात ने, और यूएई में शारजहां पुलिस के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। तो शारजहां पुलिस ये कैंपेन चला रही है स्टे इन योर लेन। क्या आपको लेन की अपनी जानकारी होनी चाहिए, आप जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं रोड पे चलने के उनका उल्लंघन ना करें। और इसके अलावा इन्होंने कई सारी सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट्स में भी इसको कंटिन्यू रखा है। यूनाइटेड अरब अमीरात की कैपिटल है अबू धाबी, और यहाँ के राष्ट्रपति है इस टाइम पे मोहम्मद बिन जायद अल नहयान। क्या नाम है? मोहम्मद बिन जायद अल नहयान। सिंगापुर की कैपिटल सिंगापुर सिटी, अमेरिका की वॉशिंगटन, भारत की आपको पता ही है नई दिल्ली। अगला क्वेश्चन है, यह कौन सा शहर है जहां पर ग्लोबल फाइनेंशियल मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर और साथ में लंदन स्टॉक एक्सचेंज ग्रुप के द्वारा एक एक्सीलेंस सर्विस सेंटर की स्थापना करी जा रही है? तो एक एक्सीलेंस टेक्नोलॉजी सर्विस सेंटर स्थापित किया जा रहा है हैदराबाद में लंदन स्टॉक एक्सचेंज ग्रुप के द्वारा। अब इसका सीधा फायदा भारत के अंदर इंश्योरेंस सेक्टर को मिलेगा और बैंकिंग सेक्टर को मिलेगा। मतलब कई तरीके की फाइनेंशियल सर्विसेज ये प्रोवाइड करेंगे, बैंकिंग सर्विसेज और इंश्योरेंस सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे भारत के अंदर। और लंदन स्टॉक एक्सचेंज ग्रुप इस एक्सीलेंस सेंटर के अंतर्गत भारत में एक हज़ार लोगों को रोजगार देंगे, मतलब एक हज़ार जॉब्स इसके अंतर्गत निकलेंगी। अगर इस टाइम पर बात करें तो लंदन स्टॉक एक्सचेंज ग्रुप के इस तरीके के एक्सीलेंस सेंटर दुनिया भर के सत्तर देशों में है, लेकिन सबसे ज्यादा एशिया पैसिफिक देशों में है। और इन्होंने एशिया पैसिफिक देशों में अभी तक तेईस हजार लोगों को इन एक्सीलेंस सेंटर के अंतर्गत रोजगार दिए हुए हैं। लंदन स्टॉक एक्सचेंज ग्रुप की स्थापना साल 2007 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है लंदन और इसके सीईओ हैं डेविड शशविमर। क्या नाम है, यहाँ पर मैं लिख देता हूं, डेविड सेशविमर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सा बैंक है जिसके द्वारा अभी हाल ही में सौ दिन सौ भुगतान नाम का अभियान शुरू किया गया है? तो देश के हर एक जिले में यह कैंपेन चालू किया गया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से। अब देखिए इस कैंपेन का मतलब क्या है। इसका मतलब यह है कि आरबीआई ने सभी बैंकों को निर्देश जारी किए हैं कि आप लोग एक काम करिए कि जो टॉप हंड्रेड आपके ऐसे केस हैं जिनमें पैसा अनक्लेम्ड है, ठीक है, मतलब अनक्लेम्ड डिपॉजिट का मतलब मैं आपको समझा देता हूं पहले क्या होता है। जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति ने बैंक में पैसा जमा किया, ठीक है, पिछले दस सालों से इसका पैसा अकाउंट में जमा है और इसमें कोई भी हरकत नहीं हुई है, ना ही एक पैसा निकाला गया है, ना ही एक पैसा डिपॉजिट किया गया है, तो ये पैसा क्या है, अनक्लेम्ड अब हो चुका है। तो इसका सही उत्तराधिकारी ढूंढना है बैंकों को और उनको ये पैसा पूरा देना है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं अनक्लेम्ड डिपॉजिट। तो ऐसे हंड्रेड अनक्लेम्ड डिपॉजिट हर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर हर एक बैंक को एग्जीक्यूट करने हैं। तो इस वजह से इसका नाम रखा गया है hundred days hundred pays campaign. और इसमें एफडी वगैरह भी आ जाती हैं, तो एफडी लेकिन दूसरे तरीके से कंसीडर करी जाती है। जिस दिन से एफडी का मैच्योरिटी पीरियड खत्म हो गया हो, ठीक है, एफडी मान लीजिए मैच्योर हो गई है जिस दिन से, उस दिन से लेकर अगर दस साल तक कुछ भी क्लेम नहीं हुआ है तो वो अनक्लेम्ड अमाउंट में कंसीडर होता है। इस तरीके का जो अनक्लेम्ड अमाउंट है वो एक टाइम के बाद जो बैंक है वो आरबीआई को ट्रांसफर कर देते हैं ये पर्टिकुलर अमाउंट, ठीक है। ये रूल्स हैं आरबीआई के। आरबीआई की स्थापना 1935 में करी गई थी, इसका राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनचास में किया गया था। आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, ये 25वें गवर्नर हैं आरबीआई के, और शक्तिकांत दास 2023 के गवर्नर ऑफ द ईयर भी डिक्लेयर किए गए हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अभी हाल ही में कौन से बैंक के ऊपर इनके इंटरेस्ट रेट और सेविंग अकाउंट्स के नॉर्म्स का वायलेशन करने की वजह से दो दशमलव नौ दो करोड़ की पेनल्टी लगाई है? तो आरबीआई ने यह झटका दिया है केनरा बैंक को। केनरा बैंक ने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के ओपनिंग सेविंग अकाउंट्स के नॉर्म्स का वायलेशन किया है और साथ में इंटरेस्ट रेट लिंक्स का भी वायलेशन किया है, जिसकी वजह से अब इनके ऊपर करीब करीब तीन करोड़ रुपए की पेनल्टी लगाई गई है। केनरा बैंक काफी पुराना बैंक है। इस बैंक की स्थापना 1906 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है बेंगलोर और केनरा बैंक के सीईओ हैं इस टाइम पे के एस राजू। क्या नाम है? K S Raju. State Bank of India 1955 में स्थापित किया गया, हेडक्वार्टर है मुंबई और चेयरपर्सन है दिनेश खारा। एक्सिस बैंक उन्नीस सौ तिरानवे में स्थापित किया गया, हेडक्वार्टर मुंबई है और इसके चेयरपर्सन है अमिताभ चौधरी। एचडीएफसी बैंक उन्नीस सौ चौरानवे, हेडक्वार्टर इसका भी मुंबई है और एचडीएफसी के सीईओ हैं शशिधर जगदीशन। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में ये कौन है भारतीय मूल की जिनको यूएस सीनेट के द्वारा वहां के स्टेट डिपार्टमेंट्स में महिलाओं से जुड़े हुए जो ग्लोबल इश्यूज रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं उनका एम्बेसडर अपॉइंट किया गया है। एम्बेसडर एट लार्ज इसको बोलते हैं। तो ये हैं गीता राव गुप्ता। तो इनको अमेरिकी पार्लियामेंट के द्वारा अमेरिका के women at the state department के एम्बेसडर के रूप में अपॉइंट किया गया है। और जो गीता राव गुप्ता है भारतीय मूल की तो है ही है। और अब बात करते हैं ये करती क्या है। तो देखिए एक्चुअली ये United Nations Foundation three D programme for girls and womens के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के रूप में भी कार्यरत रह चुकी हैं। इतना ही नहीं, इन्होंने महिलाओं की इकोनॉमिक सिक्योरिटी को भी प्रमोट करने के लिए कई कैंपेन चलाए हैं, जेंडर इक्वलिटी के लिए भी कई कैंपेन चलाए हैं। तो महिलाओं को चाहे लिंग के आधार पर बात करें, समानता के अधिकार के लिए इन्होंने कई सारे कैंपेन चलाए हैं, और चाहे इकोनॉमिक सिक्योरिटी के आधार पर बात करी जाए, हर तरीके से उनके वेलफेयर के लिए हमेशा आगे रही हैं। इस वजह से अब इनको ये एम्बेसडर एज अ पदभार दिया गया है कि ये women at the state department को संभालेंगी। और अगर बात करें हाल ही में अपॉइंटमेंट की, तो आपको ध्यान रखना है, अभी हाल ही में एक अपॉइंटमेंट मैंने आपको बताया था कल के दिन कि नेशनल इन्वेस्टमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर फंड के नए सीईओ कौन बनाए गए हैं, तो ये हैं राजीव धार। कौन है? राजीव धार, नाम ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में सीबीआई के अगले दो साल के लिए नए डायरेक्टर कौन अपॉइंट किए गए हैं? Central bureau of investigation. तो अब सीबीआई के अगले डायरेक्टर होंगे प्रवीण सूद। प्रवीण सूद एक सीनियर आईपीएस अधिकारी हैं और उन्नीस सौ चौरासी बैच के अधिकारी हैं, माफी चाहता हूं, उन्नीस सौ छियासी बैच के अधिकारी हैं और कर्नाटका इनका कैडर था। इसके अलावा ये मैसूर सिटी के कमिश्नर ऑफ द पुलिस भी रह चुके हैं और अपार्ट फ्रॉम दिस और भी कई तरीके की ये भूमिकाएं बड़े ही इंपॉर्टेंट ऑपरेशंस में निभा चुके हैं। इसके अलावा इन्होंने अपना काफ़ी जो कार्यकाल है, अपने जो करियर का जो टाइम है, वो टेररिज्म एक्टिविटीज़ को मॉनिटर और कंट्रोल करने के लिए भी जो ऑपरेशंस लॉन्च किए गए हैं उसमें इन्होंने सर्व किया है। तो एक तरीके से इन्हें हर तरीके का के जो ऑपरेशंस हैं उनकी एक अहम जानकारी भी रखते हैं और साथ में इम्पोर्टेंट रोल भी इन्होंने अपने कार्यकाल में प्ले किया है। तो अब सारी चीज़ें देखते हुए अभी हाल ही में पीएमओ की हाई पावर कमेटी ने यह डिसाइड किया है कि अब से सीबीआई की कमान यही संभालेंगे। प्रवीण सूद ने किसको सक्सीड किया है? ये जिसकी जगह ले रहे हैं वो है सुबोध जायसवाल। कौन है? सुबोध जायसवाल। जायसवाल साहब 25 मई को रिटायर हो रहे हैं, अब उनकी जगह पर आ जाएंगे प्रवीण सूद।
अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में ये कौन सा पोर्ट है जिसको सागर श्रेष्ठ सम्मान अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है? इस बंदरगाह ने सबसे उत्कृष्ट कार्य किया है व्यापारिक क्षेत्र से भी और साथ में एक तरीके से आप बोल सकते हो पोर्ट के आसपास क्लीनलीनेस को मेंटेन करने के लिए भी, मतलब पॉल्यूशन नहीं होने दिया, ये सारी चीजों की वजह से इनको सम्मानित किया गया है। तो यह है कोचीन पोर्ट, भारत का बेस्ट पोर्ट डिक्लेयर किया गया है सागर श्रेष्ठ सम्मान अवार्ड 2023 के अंतर्गत। ये अवार्ड शिपिंग एंड कॉरपोरेशन मंत्रालय, जिनके पास है सर्बानंद सोनोवाल, इनके द्वारा दिया गया। इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिलीज हर साल कौन से दिन मनाया जाता है? तो यह दिवस 15 मई को हम लोग मनाते हैं और इसकी थीम इस बार रही डेमोग्राफिक ट्रेंड्स एंड फैमिलीज। यह दिवस इसलिए मनाया जाता है कि डेली लाइफ को फॉलो करने के लिए, या फिर आप बोल सकते हो डेली हर तरीके की जीवन को जीने के लिए, और फैमिलीज जो है अपने सदस्यों के लिए किस किस तरीके के चैलेंजेस को फे, फेस करती हैं, तो ये एक तरीके से हर एक फैमिली को ट्रिब्यूट है। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा पहली बार इसको उन्नीस सौ तिरानवे में डिक्लेयर किया गया था और पहली बार इसको मनाया गया था उन्नीस सौ चौरानवे में। तो उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर आज तक हर साल यह दिवस मनाया जाता है फैमिलीज के लिए। United Nation global road safety सप्ताह अभी हाल ही में कब से कब तक मनाया जा रहा है? तो यह सप्ताह 15 से लेकर 21 मई तक मनाया जा रहा है। इस बार इसकी थीम है सस्टेनेबल ट्रांसपोर्ट। ये बहुत इंपॉर्टेंट थीम है। इस तरीके की छोटी दो या तीन वर्ड्स की जो थीम होती हैं ये आपसे बहुत पूछी जाती हैं, ध्यान रखिएगा। पहली बार इस सप्ताह को साल 2007 में मनाया गया था। तो आज की बात यहीं तक रहेगी। अब मेरा सवाल आपसे आज का, क्या आप में से कितने लोग बता सकते हैं कि इनमें से किसको power plants of the cell के रूप में भी जाना जाता है? अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए, इनमें से किसे कोशिका का ऊर्जा संयंत्र भी कहा जाता है? जल्दी बताइए कमेंट बॉक्स में लिखकर। आप मुझे एग्जाम इंजन एप्लीकेशन में फॉलो कर सकते हैं आने वाले 2023 के सीजीएल के लिए या उससे आगे जितने भी आपके इस साल एसएससी के एग्जाम है, आप हर एक एग्जाम के लिए मेरा ये बैच फॉलो कर सकते हो। ये रनिंग बैच है, बिल्कुल नया बैच है। इस बैच की खास बात यह है कि इसमें आपको वीओडी प्लस लाइव क्लासेस दोनों एक साथ मिलती हैं। आप जैसे ही इस बैच को एनरोल करते हो तो एक ही बार में आपको सारी recorded classes history, polity, geography, science, economics की मिल जाती हैं। इसके अलावा मैं यहाँ पर लाइव क्लासेस भी आपकी वन लाइनर के फॉर्म में ले रहा हूँ हर एक सब्जेक्ट की। साथ में साइंस की आपकी लाइव क्लासेस चल रही हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो की। तो ये बैच आपके लिए सबसे बेहतर है और इस बार आप इस बैच की मदद से अपनी नैया बहुत ही आसानी से पार लगा सकते हैं। इतना ही नहीं, आप स्कोर भी जबरदस्त करेंगे। तो अगर जीएस जीके में प्रॉब्लम हो रही है तो ये आपके लिए वन स्टॉप सॉल्यूशन है। इसके अलावा आप पॉलिटी का रिकॉर्डेड या हिस्ट्री का रिकॉर्डेड बैच, ये सारी चीज़ें एग्जाम इंजन से अवेल कर सकते हैं। पॉलिटी का जो रिकॉर्डेड बैच है उसमें आपके लिए साइंस की फ्री मैगजीन भी है। इसके अलावा हमने इसे काफ़ी अपडेट भी कर दिया है, अब इसमें एक्स्ट्रा क्लासेस भी मैंने आपको दी हैं प्रैक्टिस के बेसिस पर। आज की बात यहीं तक रहेगी। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye. आपका दिन मंगलमय हो।